नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के Karnal से। आज Karnal में सेक्टर 32 में जो जानकारी मिली है कि एक घर में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, तीन मंजिला वो घर बताया जा रहा है। सबसे ऊपर मंजिला पर बताया जा रहा है कि लेंटर डलने का काम चल रहा था और सबसे नीचे बताया जा रहा है विक्रम नाम के शख्स, विक्रम नाम का शख्स जिनकी उम्र लगभग 34 साल बताई जा रही है, वो प्लम्बर का काम कर रहे थे पिछले लगभग 10 से 12 सालों से और उसी से अपना पूरा गुजारा करते थे। लेकिन आज जो जानकारी है कि वो सेक्टर 32 के जिस घर में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, नीचे प्लम्बर का काम कर रहे थे, ऊपर से ठेकेदार की पूरी गलती बताई जाती है इस पूरे मामले में कि ऊपर से एक सरिया आता है और सर से आर पार कर जाता है वो सरिया, और जिसके बाद उनकी मौत हो जाती है। और आप देख सकते हैं उनके गांव से काछवा से आगे बताया जा रहा है कि वो जिस गांव के रहने वाले हैं उसके बारे में भी जानकारी लेंगे, लेकिन गांव के तमाम सदस्य, तम, गांव के तमाम लोग आप देख सकते हैं यहाँ पर इकट्ठा हो चुके हैं। Karnal के Kalpana Chawla medical college and hospital के मर्चरी हाउस से सीधी तस्वीरें देख रहे हैं। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। बहुत सारे लोगों का मकान बनता है, लेकिन मकान बनते हुए जब किसी मजदूर की मौत हो जाती है, मकान बनते हुए जब ऐसे किसी प्लम्बर की मौत हो जाती है, तो अपने आप में एक टीस मन में रह जाती है, उन लोगों के मन में भी रह जाती है जिन लोगों का मकान बन रहा होता है, क्योंकि उनके मकान बनने के दौरान ही किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है और ऐसे में एक घर में पूरे मातम का माहौल छा जाता है। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। विक्रम जी की तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले जो गांव से यहाँ पर लोग पहुंचे उनसे पूरी जानकारी ले लेते हैं। क्या नाम है आपका, आप कौन लगते हैं विक्रम के?
रघुवीर हूँ जी, चाचा लगता हूँ मैं।
चाचा लगते हैं। कौन से गांव के रहने वाले हैं विक्रम?
बीड़ नारायणा।
बीड़ नारायणा।
हाँ जी।
कहाँ लगता है ये गांव?
ये काछवा रोड पे ही है जी, काछवा से चार किलोमीटर आगे।
हम्म, क्या उम्र क्या थी इनकी अभी?
चौंतीस के लगभग ही था।
हम्म, और परिवार में कौन कौन था इनके?
परिवार में ये अकेले ही है कमाने वाला, बड़ा भाई अलग होया।
हम्म, और इनके बच्चे वगैरह शादीशुदा हैं ये?
बच्चे हैं जी, दो लड़की हैं, एक लड़का है।
हम्म, हम्म,
बाकी पिताजी की भी डेथ हो चुकी थी इस साल पहले।
हम्म, घर में करने वाले भी यही हैं सब?
करने वाला ये अकेला ही है जी।
हम्म,
बहुत दुख तो होया हमारे को तो।
बहुत दुख लगा।
हाँ जी।
कब से कर रहे थे ये प्लम्बर का काम?
ये तो बारह तेरह साल से कर रहा था।
12-13 साल से कर रहे थे, तो उसी से गुजारा हो रहा था सारे घर का।
हाँ जी। उसी से गुजारा हो रहा था जी।
तब कमाने वाले भी घर में यही थे।
हाँ, ये अकेला ही था जी, और कोई नहीं।
तो आज क्या जानकारी मिली, क्या हुआ इनके साथ? क्योंकि काम तो ये पिछले 12-13 सालों से कर रहे हैं, लेकिन ऐसा पहली बार हुआ।
वो जो सरिये की घटना सुनी थी, कहीं प्लम्बर का काम करने आया था बत्तीस सेक्टर में, ऊपर से अचानक सरिया छूटा, उससे लापरवाही से किसी भी तरह तो सर से सर में आया सीधा ही।
हम्म, हम्म, तो किसी की गलती नहीं है इसमें?
हाँ जी, गलती से, बिना गलती के तो सरिया छूटेगा नहीं, बिना गलती के तो छूटेगा नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म। इनकी ना जान जाती, कोई और होता, परिवार का ही कोई सदस्य होता तो किसी की जान चली जाती।
हाँ जी, कोई और भी हो सकता था। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, किसी की भी जा सकती है, जिनका मकान बन रहा वही देखने गए होते, उनकी भी जा सकती थी, किसी की भी जा सकती थी इसमें।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन क्या करें, ये हमारे ऊपर ही आन पड़ी सारी।
हम्म, हम्म। तो छ- तीन छोटे बच्चे हैं उनके?
हाँ जी, तीन बच्चे हैं, दो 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 गुड़िया, एक लड़का।
तीन छोटे बच्चे हैं, तीन छोटे बच्चे हैं, दो।
छोटी बेटियां बताई जा रही हैं और एक बेटा बताया जा रहा है और पूरे के पूरे परिवार में मातम का माहौल है, पूरे के पूरे परिवार में मातम का माहौल है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गांव के तमाम लोग, घर के रिश्तेदार हैं, विक्रम के चाचा हैं। विक्रम की तस्वीर थी शायद आप लोगों के पास, एक बार वो तस्वीर भी मैं चाहूँगी कि आप दिखा दें, क्योंकि विक्रम की तस्वीर, क्योंकि अब वो सिर्फ और सिर्फ तस्वीरों में ही रह गए हैं, इस दुनिया को वो आज छोड़कर चले गए हैं और इनमें उनकी कोई गलती भी नहीं थी। गलती किन की थी वो देखने वाली बात रहेगी आने वाले समय में, लेकिन परिवार वालों का आरोप है कि ठेकेदार की गलती रही, क्योंकि सरिया आर पार हो जाता है। आ, जिस वार्ड में ये पूरा काम हो रहा था उसी वार्ड में काम हो रहा था।
नहीं जी, मैं तो ये समाज की तरफ से हूँ, मैं कश्यप समाज की तरफ से ही है।
आप समाज की तरफ से यहाँ पर पहुंचे? वार्ड नंबर पाँच से एमसी हैं सुभाष जी। एक बार सर आप इधर आ जाइए, क्या कुछ कहना चाहेंगे, आज परिवार के साथ खड़े हैं?
आज बहुत ही दुखद घटना हुई जी। एक माँ का लाल चले गया, एक सुहागन का सुहाग चले गया, बच्चे अनाथ हो गए जी। ये इतना बड़ा हादसा होया, इतना दर्दनाक हादसा होया जी। ऊपर से ठेकेदार की लापरवाही से नीचे ये काम कर रहा था विक्रम विक्की, और सरिया आर पार हो जाता है।
हम्म। प्लम्बर का काम कर रहे थे। हम्म।
हाँ जी, आर पार हो जाता है सरिया जी। ये पूरी ठेकेदार की लापरवाही रही है। एक बहुत दुखद घटना है, सारा गांव में बिल्कुल मातम का माहौल है। बहुत दिल को बहुत, ये बीर नारायण गांव है जी, बहुत दुख पहुंचा है पूरे परिवार को, पूरे गांव को।
कौन सा गांव है?
एक इत, इतना होनहार, इतना अच्छा लड़का, बिल्कुल नेक ईमानदार और काम करने वाला, पूरे घर को कल्ला ही थाम रहता जी अपने परिवार को।
हम्म, तीन बच्चों।
हाँ, तीन बच्चे, दो गुड़िया है जी, एक बेटा, छोटे छोटे बच्चे हैं, कोई पाँच साल का, कोई चार साल का, कोई सात साल।
इंसाफ क्या चाहते हैं अब आप?
हम चाहते हैं जी इसकी उचित पुलिस द्वारा जांच कराई जाए और जिस ठेकेदार की लापरवाही से ये इतना बड़ा हादसा होया उसको ना बख्शा जाए, उसके खिलाफ भी सख्त एक्शन लिया जाए, क्योंकि उसकी इतनी बड़ी लापरवाही थी। ये ना हो कि विक्की ना हो कि कोई उस परिवार का जिसके ये कोठी में काम कर रहे थे उनका भी किसी के की जान जा सकती थी। इतनी लापरवाही से कैसे काम कर सकती है उसकी लेबर, कैसे काम कर सकता है वो ठेकेदार इतनी लापरवाही से।
एक परिवार के वो मुखिया रहे हैं, उनकी वजह से एक पूरा का पूरा घर चल रहा था। कोई सरकार से भी किसी तरह के मुआवजे की आप मांग रखना चाहेंगे? क्योंकि आप लोग ही सर सरकार चुनने वाले हैं, और अगर क्योंकि मैं मानती हूँ कि यहाँ के सीएम साहब भी हैं, उनके विधानसभा क्षेत्र भी है, और यहाँ पर अगर किसी मजदूर की जान जाती है, किसी कर्मचारी की जान जाती है, तो कोई मुआवजे की मांग आप करना चाहेंगे?
मैं मैम आपके माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी और पूरी Haryana सरकार से निवेदन करना चाहूँगा, भाई ये एक बहुत ही गरीब परिवार है और बिल्कुल तहस नहस हो गया, क्योंकि ये अकेला ही बच्चा था कमाने वाला, इसके ऊपर ही पूरा परिवार था। बच्चे अनाथ हो गए, घर में कोई रहा नहीं, पापा पहले ही एक्सपायर हो रहे थे, मम्मी अब वो बीमार रहती है। भाई इसे इसमें सरकारी जितनी भी मदद की जाए उतनी इसकी होनी चाहिए। और ये हम पूरे जोर से मांग करते हैं पूरे समाज की तरफ से। मैं ये निवेदन भी करता हूँ सरकार से, भाई इस बच्चे की हेल्प की जाए।
तो इस बच्चे की कोई हेल्प की जाए और उनके जो आगे तीन बच्चे हैं जिनको आज एक सदमा लगा है। सदमा ये लगा कि परिवार से, आज घर से उनके तीन बच्चों के जो पिता हैं विक्रम, जिनकी, जिनका नाम और जिनकी उम्र चौंतीस साल अभी महज बताई जा रही है, वो घर से निकले थे काम करने के लिए, लेकिन उनके बच्चों को नहीं पता था कि आज पिता रोज की तरह घर से जाएंगे तो अ, मतलब सही काम करने के लिए, लेकिन लौट कर सही सलामत घर नहीं आएंगे। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं MEHAK SHARMA, Haryana के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।